दोस्तों, interview preparation, resume writing, career guidance और मोटिवेशनल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें Devarshi Mishra Training Channel और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी Follow कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आइए दोस्तों, फाइनली समझते हैं कि किस तरीके से आप Gmail में इंग्लिश में रिसीव हुई email को भारतीय भाषाओं में पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे एक email रिसीव हुआ है जो कि इंग्लिश लैंग्वेज में है, और अगर मुझे इंग्लिश अच्छे से नहीं आती है तो मुझे इस email को समझने में बहुत दिक्कत आएगी। आमतौर पर कई लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो लोगों की हेल्प लेते हैं कि भाई तू एक्सप्लेन कर दे इसका क्या मतलब है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपको मदद मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये काम आप खुद कर सकते हैं। कैसे, आइए देखते हैं। यहाँ पर देखिए रिप्लाई का ऑप्शन है, इसके बगल में आपको यहाँ पर तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको Translate मैसेज नाम का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप Translate, अ, मैसेज ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने डिटेक्ट लैंग्वेज नाम का एक ऑप्शन आ जाएगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप सेम email को हिंदी, बांग्ला, गुजराती, कन्नड़, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू भाषा में पढ़ सकते हैं। कैसे, आइए देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं इस ऑप्शन पर क्लिक करूंगा और इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में सबसे पहले मैं ये ट्राई करूंगा कि मैं इस email को हिंदी भाषा में पढ़ पाऊँ। तो देखिए जैसे मैंने हिंदी पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ये पूरा इंग्लिश का कंटेंट हिंदी भाषा में चेंज हो गया, जिसको शायद मैं पढ़कर समझ सकता हूं कि इसका क्या मतलब है। अब बात करते हैं उन लोगों की जो हिंदी भाषी नहीं है, किसी और स्टेट के हैं, कोई और भाषा बोलते हैं, तो वो क्या कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करता हूँ और अगर मान लीजिए मुझे यही email गुजराती में पढ़नी है तो मैं गुजराती पर क्लिक करूँगा। अब आप देख सकते हैं पूरा कंटेंट गुजराती लैंग्वेज में चेंज हो गया, आप इसको गुजराती में भी पढ़ सकते हैं। इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि अगर आप इसको तमिल में पढ़ना चाहते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको बस नीचे आना है और आपको तमिल ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कैसे, आइए देखते हैं। ये देखिए मैंने तमिल पर क्लिक किया और उसके बाद देखिए ये पूरा कंटेंट तमिल लैंग्वेज में चेंज हो गया। तो इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप email को भारतीय भाषा में पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और अगर आप चाहें तो आगे रिप्लाई भी कर सकते हैं।